हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ना हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन हीट होता है ना, यानी कि मोबाइल फ़ोन गर्म होता है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं ना, तो आपको अपने फोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने मोबाइल फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है ना कि हम किसी भी दूसरे फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं अपने फोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फोन जो है ना हीट होता है, गर्म होता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फोन का जो चार्जर होता है ना वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है। एक चीज और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं, फोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे भी मोबाइल फोन हीट होता है, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। अगर आपके मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर यानी कि सिस्टम अगर अपडेट नहीं है ना, तो उसे आपको अपडेट कर लेना है, इससे आपके फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब देखिए मैं आपको कुछ और भी बातें बताता हूँ। अगर आप अपने मोबाइल फोन को कंटिन्यू 1 2 4 घंटे मतलब कंटिन्यू ज्यादा देर तक यूज करेंगे, इससे आपका मोबाइल फोन हीट होता है और आपके मोबाइल फोन की जो ब्राइटनेस होती है ना, इस ब्राइटनेस को फुल नहीं रखना है, इसको उतना ही रखना है ब्राइटनेस को जितनी जरूरत है, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपके मोबाइल फोन के जो आइकन्स होते हैं ना स्टेटस बार में, जैसे वाईफाई, ब्लूटूथ, मोबाइल डेटा, ये सभी आइकन्स आपको बंद रखने हैं अगर जब आप इन्हें यूज नहीं करते हैं। जब आप इन्हें यूज करेंगे तभी आपको इन्हें चालू रखना है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों, आपको अगला यह बात ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने मोबाइल फोन का जो कैमरा होता है ना, कैमरे में फोटो शूट करते हैं या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, अगर आप ज़्यादा देर तक अगर कंटिन्यू यूज करेंगे ना अपने फोन के कैमरे को, तो इससे भी मोबाइल फोन हीट होता है, ठीक है ना। और देखिए दोस्तों, गर्मियों के सीजन में क्या होता है कि हमारा फोन जो है ना रखे रखे अपने आप ही गर्म होता है, क्योंकि देखिए गर्मियों के सीजन में ऐसा होता है ना, मोबाइल फोन के चारों ओर का जो एनवायरनमेंट होता है वो गर्म होता है, जिसके कारण मोबाइल फोन हीट होता है। आपको गर्मियों के सीजन में भी मोबाइल फोन को ऐसी जगह पर रखना है जहां पे ठंडक हो, मतलब पंखा या कूलर चल रहा हो, ठीक है ना। फ्रिज में मत डाल देना, नहीं तो खराब हो जाएगा। देखिए दोस्तों, और ये भी ध्यान रखना है अपने फोन को, मोबाइल फोन को ना सनलाइट, सूरज की रोशनी से भी बचा के रखना है, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट करना है। देखिए फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, ठीक है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में सबसे ऊपर ना रीसेट लिखना है। रीसेट और लिखेंगे तो आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है और वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फ़ोन हीट कर रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपका मोबाइल फ़ोन हीट कर रहा है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम जो है ना हीटिंग की डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।